13 दिसंबर की वो तारीख, सदन का हंगामेदार सत्र, सफेद रंग की वो एम्बेसडर कार, सदन का वो 40 मिनट। इन 40 मिनट में कुछ ऐसा हुआ था जब देश के लोकतंत्र का मंदिर दहल उठा था। क्या हुआ था उस 40 मिनट की कहानी में, इस रिपोर्ट में देखिए। वैसे तो आप ये भली भांति तौर पर जानते हैं, 13 दिसंबर 2001 का वो दिन जिसे भारतीय इतिहास में काला दिन कहा जाता है, जिस दिन लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर को आतंकियों ने निशाना बनाया था। आतंकियों ने संसद भवन पर हमला बोला था। लेकिन क्या आप ये जानते हैं, उस दिन सदन में शीतकालीन सत्र चल रहा था और पक्ष विपक्ष के हंगामे के चलते सदन की कार्यवाही को 40 मिनट के लिए स्थगित कर दिया गया था और इसी 40 मिनट में आतंकियों ने रची थी संसद भवन में दहशत फैलाने की साजिश। लश्कर-ए-तैयबा और जैश ए मोहम्मद के 5 आतंकियों ने संसद भवन पर हमला किया था। हमले में 9 लोगों की मौत हो गई थी। मरने वालों में दिल्ली पुलिस के 6 जवान, 2 संसद सुरक्षा सेवा के जवान और एक माली शामिल था। हालांकि हमले को अंजाम देने आए आतंकियों को ढेर कर दिया गया था, लेकिन इस हमले में वो सफेद रंग की कार आज भी नहीं भूली जा सकती जिसने संसद भवन में घुसकर दहशत मचाई थी। वक्त 11:29 का था जब संसद भवन के गेट नंबर 11 पर तत्कालीन राष्ट्रपति कृष्णकांत शर्मा के सुरक्षाकर्मी उनके बाहर आने का इंतजार कर रहे थे। ठीक उसी वक्त सफेद एम्बेसडर कार तेजी से राष्ट्रपति के काफिले की तरफ आती दिखी थी। अमूमन संसद भवन में इतनी तेज गाड़ी की रफ्तार नहीं दिखती थी, लेकिन उस दिन कुछ अलग होने वाला था और गाड़ी के पीछे लोकसभा परिसर के रखवाले सुरक्षाकर्मी जगदीश यादव पीछे भागते नजर आए थे। वह गाड़ी को चेकिंग के लिए रुकाने का इशारा कर रहे थे, लेकिन गाड़ी रुकी नहीं और उसमें से निकले वो 5 आतंकी जिन्होंने हाथों में AK-47 और पीठ पर कंधों पर बैग टांगे थे और ताबड़तोड़ गोलियां चलाना शुरू कर दी थी। भले ही संसद भवन परिसर आज उन यादों को या उन धब्बों को मिटा चुका हो, लेकिन सफेद रंग पैच, लेकिन सफेद रंग के एम्बेसडर जिसका नंबर DL3CJ1527 था, इसे शायद भुलाया नहीं जा सकता, क्योंकि ये नंबर भारतीय इतिहास में वो नंबर है जो हमेशा याद रखा जाएगा जब आतंकियों ने संसद भवन को निशाना बनाया था।
आज संसद हमले की 19वीं बरसी है और इस बरसी पर देश के तमाम दिग्गजों ने उन वीर सपूतों को श्रद्धांजलि दी है जिन्होंने अपनी शूर वीरता का प्रदर्शन किया था।